तो इस तरह से जो हमारा पहला स्टेप है कंटेक्स्ट को समझना, वह पूरा होता है। अब हम अपने दूसरे स्टेप पर आते हैं और वो है कंटेंट। कंटेंट का मतलब क्वेश्चन की डिमांड के अकॉर्डिंग हमें जो भी चीज़ें पता हैं टॉपिक के बारे में, हम उन्हें गैदर करना शुरू करते हैं। बिगनर्स इसके लिए किसी भी रिसोर्सेज का यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैगज़ीन, एडिटोरियल्स, न्यूज़पेपर्स, वेबसाइट्स। उन्हें तो आप या तो अपने माइंड में रख सकते हैं या फिर उनका रफ पॉइंट बना के रफ पेज पर लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल इकोनॉमी से रिलेटेड है तो यहाँ पे बहुत सारे फिगर्स आपको मिल रहे होंगे, बहुत सारे डेटा मिल रहे होंगे, जैसे कि चार सौ मिलियन लोग हैं जो इनफॉर्मल सेक्टर में काम करते हैं। लॉकडाउन होने की वजह से उनके पास इनकम नहीं आ रही है और फिर इस वजह से वो पॉवर्टी की तरफ जा रहे हैं। सिर्फ उनके ऊपर ही नहीं, काफ़ी गवर्नमेंट के ऊपर भी बर्डन है। इस तरह से काफ़ी पॉइंट्स आपको मिले होंगे, लेकिन यह अभी अनस्ट्रक्चर्ड होते हैं। लेकिन हमें आंसर टू the point और प्रॉपर प्रेजेंटेशन के साथ लिखना होता है, इसलिए अब हम अपने थर्ड स्टेप पे आते हैं जो इस रॉ इन्फॉर्मेशन को स्ट्रक्चर करेगा। और हमारा थर्ड स्टेप है स्ट्रक्चर। किसी भी आंसर को उठा के आप देख लें, उसके स्ट्रक्चर में तीन बेसिक कंपोनेंट होते ही हैं। पहला इंट्रोडक्शन, दूसरा बॉडी और तीसरा कंक्लूजन। अब ये तीनों कंपोनेंट का लिखना क्वेश्चन टू क्वेश्चन डिफर करता है, नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है और आपके एक्सपीरियंस के ऊपर। क्वेश्चन टू क्वेश्चन डिफर करना मतलब क्वेश्चन के टॉपिक सेम रहते हैं, लेकिन उसकी जो टोन मैच करनी होती है क्वेश्चन की, उसी के अकॉर्डिंग हम इंट्रोडक्शन में भी लैंग्वेज यूज़ करते हैं, फिर बॉडी में और फिर कंक्लूजन में। नेक्स्ट, अगर नॉलेज ज़्यादा बेटर होगी तो कंटेंट भी उतना अच्छा रहेगा। और फिर जैसे जैसे एक्सपीरियंस होता जाता है Daily Answer Writing से, उतनी जल्दी इन सब की पहचान होने लगती है कि किस क्वेश्चन में किस तरीके का आंसर देना है। पर इसका मतलब यह नहीं कि आप अभी बैठ जाएंगे और नॉलेज पूरा इकट्ठा करने लग जाएंगे और फिर तभी answer writing करेंगे। शुरुआत चाहे आप आज करिए या छः महीने बाद, ऑनेस्टली वह डिज़ास्टर होगी। लेकिन यह भी सच है, इनफैक्ट हंड्रेड परसेंट सच है कि अगर आपने कंसिस्टेंसी के साथ अपनी कोशिश जारी रखी लंबे समय तक, तो वह जो डिज़ास्टर था वह एक खुशनुमा मौसम में तब्दील हो जाएगा। और बारिश से गीली हुई मिट्टी की खुशबू किसको पसंद नहीं है? मेरा मतलब सक्सेस से था। इस पॉइंट पर अब हमने अपना कंटेक्ट समझ लिया है, कंटेंट हमें पता है क्या लिख सकते हैं और स्ट्रक्चर पता है कि हम किस तरह प्रेजेंट कर सकते हैं। तो आप यह वीडियो पॉज कर सकते हैं और इसका आंसर खुद लिख सकते हैं। I hope आपने अपना आंसर लिखा होगा। तो हम देखते हैं कि इसका आंसर मोर और लेस किस तरह का होना चाहिए। आंसर का पहला कंपोनेंट हम देखते हैं जो है इंट्रोडक्शन। तो हम इस तरह से शुरुआत कर सकते हैं कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी रिपोर्ट के अंदर मेंशन किया कि चार सौ मिलियन पीपल जो इनफॉर्मल इकोनॉमी के अंदर काम कर रहे हैं वो और ज़्यादा गरीबी की तरफ चले जाएंगे और इसका असर बहुत सारी चीज़ों पे पड़ सकता है। अब जरा क्वेश्चन देखिए एक बार। क्वेश्चन के अंदर भी यही पूछा गया है कि ऐसे कौन से कैटास्ट्रॉफिक कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। यह एक्सप्लिसिट नहीं है, लेकिन एलुसिडेट इसी बात को मेंशन कर रहा है कि इस लाइन को और ज़्यादा एक्सप्लेन करें। तो बेसिकली यहाँ पे तीन चीज़ों का इंटर रिलेशन चल रहा है। पहला, जो लोग हैं इनफॉर्मल इकोनॉमी के अंदर, दूसरा गरीबी, और तीसरा कंसिक्वेंसेस, और वो भी कैटास्ट्रॉफिक कंसिक्वेंसेस मतलब नेगेटिव। और आंसर को देना है एक सौ पचास वर्ड में, तो हम बहुत ही डायरेक्टली बॉडी के अंदर इसके बारे में मेंशन करेंगे। तो हमारी बॉडी कुछ इस तरह से होगी, सब हेडिंग बना के लैक ऑफ वर्क, लॉकडाउन जैसे मेजर्स लेके अब काम नहीं है, उसकी वजह से लोगों के पास इनकम नहीं आ रही है और उसकी वजह से वह पॉवर्टी की तरफ जा रहे हैं। फिर लैक ऑफ बेनिफिट्स, हमें पता है कि इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर सिक्योरिटी नहीं होती है और ना ही किसी तरह के हेल्थ बेनिफिट्स दिए जाते हैं। तो कोरोना जैसी सिचुएशन की वजह से इसका बहुत ही सडन इम्पैक्ट पड़ा है। अब कुछ ऐसे लोग भी होते हैं इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर जो डेली अर्निंग पे अपना गुजारा करते हैं, उनके पास काम करने के लिए कोई डिमांड नहीं है और ना ही कोई पावरफुल सेविंग होने के कारण गरीबी से बच पा रहे हैं। माइग्रेटरी लेबर्स का अभी हमने बहुत ज़्यादा इशूज़ देखा था, उन्हें अपने जॉब से निकाला भी और वापस अपने होम स्टेट आने में भी परेशानी हो गई। लोगों के साथ साथ इसका असर गवर्नमेंट के ऊपर भी दिखेगा। ऐसा एस्टिमेशन है कि अगर लॉकडाउन की वजह से पच्चीस परसेंट इनकम में कमी हुई तो वह तीन सौ चौवन मिलियन लोगों को गरीब बना सकता है। और इसको फिक्स करने के लिए गवर्नमेंट को खुद खर्चा करना पड़ेगा और जो कि उस अपने आप में गवर्नमेंट के लिए बर्डन है। इसको आप इस तरह से चार्ट के फॉर्म में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। फ़ायदा यह होगा कि स्पेस बचेगा और आप वे फॉरवर्ड लिख पाएंगे जिसमें मेजर्स दे सकते हैं कि कैसे इस इम्पैक्ट को रिड्यूस किया जा सकता है। हालांकि अगर आप क्वेश्चन पढ़ेंगे तो यह डिमांड नहीं है, लेकिन एक अच्छा इंप्रेशन देने के लिए यह एक गुड प्रैक्टिस है। फाइनली हम कंक्लूडिंग रिमार्क्स देंगे अपने कि अगर गवर्नमेंट ने टाइमली इंटरवेंशन नहीं किया, इनफॉर्मल सेक्टर में काम कर रहे इतने लोग और ज़्यादा गरीबी में चले जाएंगे।
फाइनली बात करते हैं कि ऐसा कौन सा एक्स फैक्टर होता है ऐसे कैंडिडेट के बीच जिसकी नॉलेज टॉपर की नॉलेज के इक्वल ही होती है, पर फिर भी उसे टॉपर से कम मार्क्स मिलते हैं। ऑलमोस्ट किसी भी टॉपर की कॉपी अगर आप उठाएंगे तो उसके अंदर कुछ चीज़ें कॉमन दिखाई पड़ेंगी। पहला, जितना भी पॉसिबल हो उतना ये पॉइंट में बनाकर आंसर देते हैं, कीवर्ड्स के नीचे अंडरलाइन करते हैं जिससे कि एग्जामिनर की अटेंशन डायरेक्टली उन कीवर्ड्स पे जाए। तीसरा, आंसर के अंदर विजिबिलिटी बनी रहे उसके लिए शॉर्ट पैराग्राफ्स बनाते हैं फाइव टू सिक्स लाइंस के, depends on individual handwriting. जितना पॉसिबल हो वहाँ पे फ्लो चार्ट्स, डायग्राम, मैप लगाने की कोशिश करते हैं और इस तरह से एक एक्स फैक्टर आंसर के अंदर आ जाता है और उनकी कॉपी दूसरों की कॉपी से अलग दिखाई पड़ती है। आप भी इन बातों का ध्यान रखिए, Daily answer writing करते रहिए जिससे कि ये सारी चीज़ें आपकी आदत में आ जाएं। इतना ही इस वीडियो में। Keep writing, all the best, see you in the next video.